नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC MAKER के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। यह सामान्य विज्ञान की सीरीज का पार्ट एक सौ सत्ताईसवां है, जो कि आने वाले railway NTPC group D, SSC CGL, CHSL bank आदि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यह क्वेश्चन विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए तथा बार बार रिपीट होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक, शून्य केल्विन ताप पर सिलिकॉन होता है एक। दोस्तों शून्य केल्विन ताप पर सिलिकॉन एक कुचालक यानी इंसुलेटर होता है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों शून्य केल्विन ताप पर सिलिकॉन में कोई मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, इसी कारण शून्य केल्विन ताप पर यह अर्धचालक एक कुचालक की भांति व्यवहार करता है। दोस्तों बात करते हैं सिलिकॉन के बारे में। दोस्तों सिलिकॉन को एस आई के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। इसका परमाणु संख्या चौदह होता है, जबकि इसका परमाणु द्रव्यमान जो होता है वह अट्ठाईस दशमलव जीरो आठ होता है। कितना होता है? इसका परमाणु द्रव्यमान अट्ठाईस दशमलव जीरो आठ होता है। दोस्तों पृथ्वी पर ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला यह तत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो, गैल्वेनाइजेशन प्रक्रिया में मुख्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? दोस्तों गैल्वेनाइजेशन प्रक्रिया में मुख्यतः जिंक यानी जस्ता धातु का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों गैल्वेनाइजेशन की प्रक्रिया में मुख्य रूप से जस्ता का प्रयोग किया जाता है। लोहे को जंग लगने से रोकने के लिए इस पर जस्ते की कोटिंग की जाती है। दोस्तों लोहे पर जंग लगने से इसका वजन में बढ़ोतरी यानी इंक्रीजमेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन, न्यूट्रॉन का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों न्यूट्रॉन का आविष्कार जेम्स चैडविक महोदय ने किया था, यानी ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों जे जे थॉम्सन महोदय ने इन्होंने दोस्तों इलेक्ट्रॉन को खोज किया, जबकि रदरफोर्ड महोदय ने इन्होंने प्रोटॉन की खोज की थी। किसने की थी? प्रोटॉन की खोज दोस्तों रदरफोर्ड महोदय ने की थी, जबकि जे जे थॉम्सन महोदय ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी और जेम्स चैडविक महोदय ने दोस्तों इन्होंने न्यूट्रॉन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, संसार का पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण किसने किया था? दोस्तों संसार का पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण क्रिश्चियन बर्नार्ड महोदय ने किया था। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों वर्ल्ड का पहला ह्यूमन हार्ट का ट्रांसप्लांट तीन दिसंबर, कब दोस्तों? तीन दिसंबर 1967 में साउथ अफ्रीका के केपटाउन सिटी में डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा किया गया था। दोस्तों हृदय की गतिविधि को ईसीजी के द्वारा दर्शाया जाता है। दोस्तों हृदय की गतिविधि को ईसीजी के द्वारा दर्शाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पाँच, दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच है हमारा, एक मृत मानव शरीर के विच्छेदन और अध्ययन के लिए चिकित्सीय कानूनी नाम क्या है? दोस्तों एक मृत मानव शरीर के विच्छेदन और अध्ययन के लिए चिकित्सीय कानूनी नाम दोस्तों ऑटोप्सी होता है। क्या होता है? ऑटोप्सी होता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित में से समय मापक विज्ञान है। तो दोस्तों निम्नलिखित में से होरोलॉजी यह समय मापक विज्ञान होता है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों होरा शब्द यूनानी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है समय। क्या होता है दोस्तों? होरा शब्द यह यूनानी भाषा का शब्द है, इसका अर्थ होता है समय। दोस्तों प्राचीन समय में तथा भारतीय पंचांग में भी होरो का प्रयोग होता है। होरोलॉजी के अंतर्गत ग्रहों एवं नक्षत्रों के समय मापन संबंधी अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात, साधारण बैरोमीटर में कौन सा द्रव प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों साधारण बैरोमीटर में पारा यानी मरकुरी का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों वायु दाब मापने का जो यंत्र होता है उसे बैरोमीटर कहा जाता है। दोस्तों बैरोमीटर के पाठ्यांक में अचानक गिरावट मौसम के तूफानी होने का संकेत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर आठ, प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित में से किसमें से ध्वनि यानी साउंड नहीं गुजर सकती? दोस्तों निम्नलिखित में से वैक्यूम से यानी निर्वात से साउंड यानी ध्वनि नहीं गुजर सकती। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों ध्वनि यानी साउंड यह अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। यह तरंगे यांत्रिक पदार्थिक माध्यम से ही संचारित होती हैं, अतः ध्वनि निर्वात से नहीं गुजर सकती। दोस्तों ध्वनि यानी साउंड को गुजरने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। दोस्तों निर्वात में माध्यम का अभाव होता है, इसलिए ध्वनि तरंगे इसमें से नहीं गुजर सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर नौ, उस विटामिन का नाम बताइए जिसकी कमी के कारण अत्यधिक खून बहने लगता है। दोस्तों निम्नलिखित में से विटामिन के के कमी के कारण अत्यधिक खून बहने लगता है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों विटामिन के के कमी होने से शरीर से अत्यधिक खून बहता है। दोस्तों विटामिन के का रासायनिक नाम क्या होता है? तो आप बताएंगे विटामिन के का रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन। दोस्तों यह रक्त स्रावरोधी विटामिन कहलाता है। यह विटामिन यकृत में प्रोथ्रोम्बिन के निर्माण के लिए अति आवश्यक होता है। दोस्तों विटामिन के की कमी होने के कारण ब्लड क्लोटिंग यानी रक्त का थक्का नहीं बन पाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस, हवा में आर्द्रता को मापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग में लाया जाता है? दोस्तों निम्नलिखित में से हाइग्रोमीटर का प्रयोग हवा में आर्द्रता को मापने के लिए किया जाता है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं फोनोमीटर के बारे में। गैसों का दाब मापने के यंत्र को फोनोमीटर कहते हैं, जबकि फोटोमीटर का प्रयोग दोस्तों द्रव्यों का घनत्व को मापने में किया जाता है। दोस्तों बात करते हैं स्पेक्ट्रोमीटर के बारे में। स्पेक्ट्रम मापने के यंत्र को स्पेक्ट्रोमीटर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से किस बीमारी को हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से रेबीज बीमारी को हाइड्रोफोबिया के नाम से जाना जाता है, यानी इसका ऑप्शन नंबर सी इसका मैच करता है। दोस्तों रेबीज को हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जाना जाता है। यह बीमारी लाइसा टाइप वन वायरस के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? लाइसा टाइप वन वायरस के द्वारा होती है। यह बीमारी पागल कुत्ते, लोमड़ी, भेड़िया, बिल्ली आदि के काटने से होती है। इस बीमारी में मुख्यतः केंद्रीय तंत्रिका तंत्र प्रभावित होती है। एंटी रेबीज टीके की खोज लुई पाश्चर ने की थी। किसने की थी? लुई पाश्चर ने एंटी रेबीज टीके की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बारह, निम्नलिखित में से किसे फल पकाने वाला हार्मोन कहते हैं? दोस्तों निम्नलिखित में से एथिलीन को फल पकाने वाला हार्मोन कहते हैं, यानी इसका ऑप्शन नंबर डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों हार्मोन के रूप में इसकी खोज उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में बर्ग महोदय ने की थी। किसने की थी? बर्ग महोदय ने उन्नीस सौ बासठ में एथिलीन की खोज हार्मोन के रूप में की थी। जो एथिलीन होता है यह वृद्धि नियंत्रक हार्मोन होता है, इसे फल पकाने वाला हार्मोन भी कहते हैं। यह गैसीय अवस्था में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह, बर्फ के लिए गलन की गुप्त ऊष्मा कितनी होती है? तो दोस्तों आप बताएंगे बर्फ के लिए गलन की जो गुप्त ऊष्मा होती है अस्सी कैलोरी प्रति ग्राम होती है। कितनी होती है? अस्सी कैलोरी प्रति ग्राम होती है, यानी इसका ऑप्शन नंबर इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों एक क्वेश्चन और बनता है कि जल के लिए वाष्पन की गुप्त ऊष्मा कितनी होती है? तो आप बताएंगे जल के लिए वाष्पन की जो गुप्त ऊष्मा होती है वो 540 कैलोरी प्रति ग्राम होती है। कितनी होती है? 540 कैलोरी प्रति ग्राम होती है। इसका ऑप्शन नंबर इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चौदह, निकट दृष्टि दोष दूर करने में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों निकट दृष्टि दोष को दूर करने में निम्नलिखित में से अवतल लेंस यानी कॉनकेव लेंस का प्रयोग किया जाता है, यानी इसका ऑप्शन नंबर भी इसका मैच करता है। दोस्तों निकट दृष्टि दोष में होता क्या है, इसमें व्यक्ति को निकट की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है परंतु दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती। इसमें कॉनकेव लेंस का प्रयोग किया जाता है। अगर हम बात करें दूरदृष्टि दोष के तो इसमें निम्नलिखित में से उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है दूरदृष्टि दोष को दूर करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो दोस्तों हल्दी होती है या पौधे के तने से प्राप्त होती है, यानी इसका ऑप्शन नंबर सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों जो हल्दी होती है यह भूमिगत तना का उदाहरण होता है। भूमिगत तना में यह प्रकंद का उदाहरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सोलह, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई होती है। दोस्तों किसकी इकाई होती है? तो आप बताएंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होती है यह ऊर्जा की इकाई होती है, यानी इसका ऑप्शन नंबर इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक विषाणु द्वारा होता है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से हेपेटाइटिस जो रोग होता है यह विषाणु द्वारा होता है, यानी इसका ऑप्शन नंबर बीस का ठीक हो जाएगा। दोस्तों हेपेटाइटिस रोग से जिसके कारण व्यक्ति गंभीर रूप से पीलिया से ग्रसित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अट्ठारह, बॉक्साइट एक अयस्क होता है। दोस्तों किसका अयस्क होता है? तो आप बताएंगे जो बॉक्साइट होता है यह एल्युमिनियम का अयस्क होता है, यानी इसका ऑप्शन नंबर डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों एल्युमिनियम का निष्कर्षण जो होता है यह बॉक्साइट के अयस्क से किया जाता है। बॉक्साइट का रासायनिक नाम होता है हाइड्रेटेड एल्यूमिना। क्या होता है? हाइड्रेटेड एल्यूमिना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर उन्नीस, हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य शरीर का सीधा प्रभावित होने वाला अंग होता है। तो कौन सा अंग होता है? दोस्तों लीवर जो होता है यह हेपेटाइटिस रोग से सीधा प्रभावित होने वाला अंग होता है, यानी इसका ऑप्शन नंबर डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों हेपेटाइटिस रोग जो होता है यह विषाणु द्वारा होने वाला रोग होता है, इससे मनुष्य का जो लीवर होता है सीधा प्रभावित होता है। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे अट्ठाईस जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? अट्ठाईस जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बीस, दोस्तों आज की वीडियो का अंतिम प्रश्न, वायुयान के टायरों को फुलाने के लिए उपयोग की जाने वाली गैस होती है। तो दोस्तों कौन सी गैस होती है? तो आप बताएंगे हीलियम गैस होती है वायुयान के टायरों को फुलाने के लिए उपयोग में। इसका ऑप्शन नंबर सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं हीलियम गैस के बारे में। हीलियम दोस्तों ये रासायनिक तत्व होता है जो कि गैसीय अवस्था में पाई जाती है। यह निष्क्रिय या नोबल गैस कहलाती है। इसका जो परमाणु संख्या होता है टू होता है। क्या होता है? एटॉमिक नंबर टू होता है तथा एच ई के रूप में इसे डिनोट किया जाता है। आज की वीडियो से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो की पीडीएफ आप SSC MAKER Telegram channel से प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।